जी तो कैसे हैं प्यास? तो आशा करते हैं कि मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे प्यास। तो पिछले क्लास में हम लोग biology chapter 1 जैव प्रक्रम को बहुत ही विस्तार से पूरा निचोड़ प्यास तो आपको हम दे दिए थे notes के द्वारा। इस वीडियो में प्यास तो हम लोग पढ़ने वाले biology chapter 2, जिसका नाम है प्यास तो श्वसन, वो भी संपूर्ण notes है। और ये bharti bhawan का मेरे प्यास तो, तो आपके पास भी होगा तो देख लीजिए, एक क्वेश्चन नहीं आपको छूटने वाला है। फर्स्ट चैप्टर में प्यास तो आप लोग देख लीजिएगा ना तो मजा आ जाएगा। और उसी प्रकार प्यास तो आप लोग बोले थे कि सर जी सेकंड चैप्टर का भी एकदम notes ले आइए, तो देखिए प्यास तो आपके सामने सेकंड चैप्टर है जी, जिसका नाम है श्वसन। सबसे पहले प्यास तो हम लोग जानेंगे कि श्वसन क्या है। आपसे हम वादा करते हैं कि ये मेरे पास तो 10 मिनट का वीडियो आपको बहुत ज़्यादा टाइम से बचा देगा। आप इसी चैप्टर को लंबे लंबे वीडियो देखिएगा मेरे पास तो बहुत टाइम बर्बाद हो जाएगा और इतना निचोड़ आपको नहीं मिलने वाला है। जिस भी एग्जाम में प्रश्न पूछे जाते हैं भाई साहब यही notes से पूछा जाएगा, 100% इसका मेरे पास तो हम गारंटी आपको देते हैं, ठीक है। बाकी टाइम का बर्बाद ना कीजिए और अच्छे से पढ़िए। चलिए पास तो शुरू करते हैं। श्वसन क्या है? देखिए पास तो श्वसन का मतलब ना सांस लेना। तो वैसी रासायनिक क्रिया जिसमें ऑक्सीजन को ग्रहण किया जाता है। हर बच्चा जानते हैं कि हम ऑक्सीजन को सर जी ग्रहण करते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड को त्याग करते हैं। तो उसी को पास तो भाषा के रूप में अच्छा से लिख देना है कि वैसी रासायनिक क्रिया जिसमें ऑक्सीजन को ग्रहण किया जाता है तथा कार्बन डाइऑक्साइड को त्याग किया जाता है। ग्रहण किया गया ऑक्सीजन तो शरीर में भोजन से प्राप्त ग्लूकोज को ऑक्सीकृत कर कार्बन डाइऑक्साइड एवं जल एवं एटीपी ऊर्जा का निर्माण करता है। यही तो एटीपी रुपया तो फिर बाद में क्या बन जाता है, ऊर्जा का काम करता है, ठीक है। अब देखिए जो भी उन तो आप भोजन प्राप्त करते हैं उससे क्या मिलता है, ग्लूकोज, ठीक है। और जो मेरे पास तो हवा के द्वारा हम लोग ऑक्सीजन लेते हैं उसी से ऑक्सीकृत होकर कार्बन डाइऑक्साइड, जल और एटीपी ऊर्जा का निर्माण होता है। एटीपी का मतलब पास तो मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछे गए। आपको लगता होगा सर जी एटीपी क्या है, एडोनोसाइन ट्राइफॉस्फेट, ठीक है। हिंदी में भी आप लिख लीजिएगा एडोनोसाइन ट्राइफॉस्फेट। देखिए पास तो श्वसन कितने प्रकार के होते हैं? श्वसन दो प्रकार के होते हैं। पहला वायवीय श्वसन, इसी का दूसरा नाम है ऑक्सी श्वसन। दूसरा पास तो अवायवीय श्वसन, इसी को बोलते हैं अनॉक्सी श्वसन। क्लियर? तो चलिए हम लोग जान लेंगे कि वायवीय श्वसन क्या है, अवायवीय श्वसन क्या है। तो देखिए पास तो वायवीय श्वसन, इसी को बोलेंगे ऑक्सी श्वसन, याद रखिएगा। वैसी रासायनिक क्रिया जो ऑक्सीजन की उपस्थिति में संपन्न होता है। जैसे पास तो आपको आग लगाना है तो बिना ऑक्सीजन के आग लगेगा जी? नहीं सर जी। <laughs> ठीक हो, तो मेरे पास तो जो भी ऑक्सीजन की उपस्थिति में क्रिया होगा उसको हम लोग वायवीय श्वसन कहेंगे। क्लियर? चलिए तो इसका उल्टा बोल देंगे ना जी, अवायवीय श्वसन नाम है अवायवीय या अनॉक्सी श्वसन। वैसी रासायनिक क्रिया जो ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में होता है, जहाँ पे ऑक्सीजन ना हो और कोई अभिक्रिया हुआ तो वो अवायवीय श्वसन है। अब मेरे पास तो वायवीय श्वसन अवायवीय श्वसन में अंतर पूछा जाता है और वो भी लॉन्ग क्वेश्चन में, तो याद रखिएगा। देखिए पास तो आप बहुत सारा वीडियो देखिएगा श्वसन के, लेकिन कोई फायदा के नहीं रहेगा जी। इसका अपने पास तो की कीजिए ना कि अपने खुद से नोट बना लीजिए, ठीक है, लिख लीजिए।
आप लिख नहीं सकते हमारे द्वारा प्यास तो ये नंबर है हमारा, इस पे आप प्यास तो व्हाट्सअप कर दीजिएगा, इससे आप ले लीजिए notes हमारा, और आप क्या कीजिए ना उसका पीडीएफ निकाल के पढ़ लीजिए। भाई साहब इसी पीडीएफ से पढ़ के इस बार बच्चे सौ में सौ लाए हैं, साइंस की बात कर रहे हैं। सर का खुद मेरे पास तो मेरा खुद नब्बे प्लस है, हमारे द्वारा ये notes बनाया गया है, ठीक ना। चलिए प्यास तो तो देखिए वायवीय श्वसन और अवायवीय श्वसन में निम्नलिखित अंतर, जब भी अंतर वाला रहे तो ऐसे लिखिएगा, एक साइड वायवीय श्वसन एक साइड अवायवीय श्वसन। यहाँ पे वायवीय गलत लिखा हुआ है, ठीक है, वायवीय यहाँ पर प्रश्न तो सही कर लीजिएगा, ठीक है। देखिए यह ऑक्सीजन की उपस्थिति में संपन्न होता है, पहला तो आपको याद ही हो गया कि वायवीय श्वसन सर जी ऑक्सीजन की उपस्थिति में ही होगा, अवायवीय या ऑक्सीजन के अनुपस्थिति में होता है। सेकेंड नंबर लिखेंगे प्रश्न तो कि इसका प्रथम चरण कोशिका द्रव में और दूसरा चरण माइटोकॉन्ड्रिया में संपन्न होता है। इसका प्रथम चरण भाई साहब कोशिका द्रव में, दूसरा चरण माइटोकॉन्ड्रिया में संपन्न होता है, जबकि इसका संपूर्ण क्रिया कोशिका द्रव में ही होता है। थर्ड नंबर लिख लीजिएगा, इसमें ग्लूकोज, देखिए ग्लूकोज होगा, ठीक है, ग्लूकोज का पूर्ण ऑक्सीकरण होता है, इसमें ग्लूकोज का आंशिक ऑक्सीकरण होता है। देखिए दोस्तों चौथा नंबर, इसमें ऊर्जा का अधिक प्राप्ति होता है और इसमें ऊर्जा का कम प्राप्ति होता है। बोलिए सर जी ये ऑफलाइन पढ़ा रहे हैं ना भाई साहब, देखिए ऑफलाइन में कब पढ़ाई हुआ है, आपको यहाँ पे डेट भी लिखा होगा, ठीक है। <laughs> तो ऑफलाइन में जो पढ़ाई हो रहा है तो उसी बच्चे के द्वारा वो नोट अच्छा से बना लिया था, तो हम इसी से प्यास तो कहें कि एक क्यों ना वीडियो बना दें। चलिए यहाँ से प्यास तो आपका एक नंबर कंफर्म हो जाएगा, ऑब्जेक्टिव आएगा यहाँ से, ध्यान दीजिएगा अच्छे से। जब कोई व्यक्ति कुछ समय तक दौड़ता है या लंबे समय तक कार्य करता है, आप मेरे पास तो लंबे समय तक कोई कार्य कीजिए या कुछ समय तक दौड़ते रहिए, तो शरीर में पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन नहीं पहुंचता है। सही बात है, जिसे बोलते हैं ना कि सर जी हफने लगे, तो मेरे पास तो मांसपेशियों में अनॉक्सी श्वसन होने लगता है, अनॉक्सी श्वसन की क्रिया होती है जिससे लैक्टिक अम्ल का स्राव होने लगता है, जिससे व्यक्ति के शरीर में रक्त परिसंचरण क्रिया सही तरीके से नहीं हो पाते हैं और मांसपेशियों में क्रैम्प, क्रैम्प यानी तो दर्द उत्पन्न होने लगता है। आपसे पूछा जाएगा कि कोई खिलाड़ी लगातार लंबे समय तक खेल रहा है तो उसे दर्द क्यों होने लगता है, तो लैक्टिक अम्ल के कारण, ठीक है। कोई धावक में तो लंबे समय तक अगर दौड़ रहा है तो उसे दर्द क्यों होने लगता है, लैक्टिक अम्ल शरीर में। यही आपको ऑब्जेक्टिव में आने वाला है, ठीक है। इसे हम हाईलाइट कर देते हैं। देखिए भाई साहब इसको आपको याद रखना है, लैक्टिक अम्ल के कारण होता है, कहा कि शरीर में प्राप्त तो ऑक्सीजन की कमी होती है, जब ऑक्सीजन की कमी होगी तो कौन सा क्रिया होगा, अनॉक्सी श्वसन। आप भी कभी कभी खेत में हम लोग काम करते हैं तो लंबे समय तक कोई कार्य करेंगे ना तो दर्द हो जाता है, ठीक है। चलिए देखिए मानव शरीर में कोशिकीय ईंधन किसे कहा जाता है, मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, तो ये मेरे पास तो ग्लूकोज को, ठीक है। और एक पूछा जाता है कोशिका में पावर हाउस किसे कहा जाता है, माइटोकॉन्ड्रिया का। कोशिका में पावर हाउस, इसे नोट कर लीजिएगा या आगे लिखाया होगा। देखिए किण्वन किसे कहा जाता है, ये ऑब्जेक्टिव आपसे आएगा, ठीक ना, कि किण्वन किसकी किन में होती है, तो ईस्ट में। आपको ये एकदम याद रखना है, किण्वन की क्रिया कहाँ होती है, ईस्ट में, ठीक है भाई साहब। अब देखिए किण्वन है क्या, तो पायरुवेट मेरे पास तो ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में, यानी ऑक्सीजन की अनुपस्थिति होगा तो कौन सी क्रिया होगा आप ही बताइए। अवायवीय श्वसन एथेनॉल तथा कार्बन डाइऑक्साइड में परिवर्तित हो जाती है। जो पायरुवेट है भाई साहब, वो ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में जब क्रिया करता है तो वो एथेनॉल और कार्बन डाइऑक्साइड में परिवर्तित हो जाता है। यह क्रिया किण्वन कहलाती है, जो ईस्ट में पाया जाता है। ऑब्जेक्टिव मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन है, ये प्रश्न तो कई बार एग्जाम में पूछे गए हैं। आगे आइए, अब हम लोग पौधे में श्वसन के बारे में जानेंगे, पौधा कैसे सांस लेता है। ध्यान दीजिए, पौधे में श्वसन या गैसों का विनिमय किस क्रिया द्वारा होता है? तो विसरण। देखिए, आपको गैसों का विसरण बोले प्रश्न तो विसरण, और पौधों में श्वसन गैसों का आदान प्रदान बोले ना, ये भाई साहब एग्जाम में ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। देखिए, notes में वही क्वेश्चन लिखा जाता है जो एग्जाम में आता है, तो आप विश्वास करके पढ़ लीजिए। हम वादा करते हैं प्रयास तो साइंस में आपका सबसे ज़्यादा नंबर होगा, ठीक है। और आप बड़े बड़े मेरे पास तो यूट्यूब वाले चैनल जो है ना, वो कम से कम इसी का चार वीडियो आपको देंगे और आपको कंफ्यूज कर देंगे कि कौन सा क्वेश्चन याद करना, कौन सा ही क्वेश्चन एग्जाम में आएगा। लेकिन मेरे पास तो यहाँ पे आपको संपूर्ण चैप्टर बाय चैप्टर मिल जाएगा, आपको वीडियो प्लेलिस्ट बना है और सभी का, ऐसा नहीं है कि इसका लघु उत्तरीय दीर्घ उत्तरीय मेरे पास तो जो भी है ना, सबका हल किया हुआ प्लेलिस्ट बना, एक बार जाके जरूर चेक कीजिएगा भाई साहब। अब विश्वास के साथ पढ़िए, अगर साइंस में आपका सबसे ज़्यादा नंबर ना रहा ना भाई साहब, तो फिर वीडियो बनाना बंद कर देंगे जी अगला वर्ष से, यही तो कर सकते हैं नंबर प्रयास तो। देखिए, और वीडियो आपको पसंद आ रहा हो तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए। सब्सक्राइब करने में प्रयास तो पैसा नहीं लगता, बिल्कुल फ्री है और आपको ही फायदा होने वाला है। तो इसको याद रखिए, रंध्रों द्वारा, यहाँ कंफ्यूज नहीं होना है। गैसों का विनिमय बोलेगा तो विसरण द्वारा, आदान प्रदान रहे तो रंध्रों द्वारा, ठीक है। जंतुओं में कितने प्रकार से श्वसन अंग होते हैं? तो तीन अंग होते हैं। कौन कौन है? श्वास नली, गिल्स, फेफड़ा। अब मेरे पास तो श्वास नली क्या है? तो देखिए, ट्रैकिया द्वारा श्वसन कीटों या स्थलीय कीटों में होता है। ध्यान दीजिएगा, ऑब्जेक्टिव आपसे पूछा जाएगा ना कि ट्रैकिया किससे सांस लेता है, तो श्वास नली से, ठीक है। चलिए, एग्जाम्पल भी दिया गया, जैसे टिड्डा, तिलचट्टा, ये सब प्रश्न किससे लेता है? श्वास नली से। आइए मेरे प्यार तो थोड़ा सा गिल्स के बारे में जानते हैं। यहाँ सबको ऑब्जेक्टिव पूछा जाता है। गिल्स मछलियों का श्वसन अंग है। क्वेश्चन आएगा भाई साहब कि मछली प्यार तो किससे सांस लेता है? गिल से या गलफड़ा से। मछली में गिल्स एक चपटी थैली में होता है जिसे गिल्स कोष्ठ कहते हैं। तो आपको पता हो गया गिल्स कोष्ठ कहाँ है और गिल्स कोष्ठ कहते हैं। प्रत्येक गिल्स कोष्ठ में कई गिल्स पटलिकाएं होती है, पटलिकाएं हैं, ठीक है, पटलिकाएं होती है। आगे देखिए प्रश्न नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव में कितने प्रकार के श्वसन अंग है? तो मानव में चार प्रकार के श्वसन अंग है, नासिका छेद, ठीक है, स्वयंत्र, श्वास नली, फेफड़ा। चलिए इसको लैरिंग्स भी बोलते हैं। ध्यान दीजिए प्रश्नों, आगे आते हैं। काची क्या है? हो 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 सर जी, काची देखिए, नासिका बेस्म की दीवार टेढ़ी मेढ़ी घुमादार प्लेट की तरह होता है जिसे काची कहते हैं। देखते हैं भाई सब नकटी। <laughs> जब तो बोला जाता है ना कि कोई भी धावक अगर दौड़ रहा है तो मुंह से सांस लेना चाहिए, नाक से सांस लेना चाहिए, जिससे क्या होता है कि नासिका बेस में टेढ़ी मेढ़ी दीवार होता है, कोई भी गंदगी जाता है तो वहां पे फंस जाता है, ठीक है भाई साहब, वो अंदर नहीं जा पाता है, तो उसी को पास तो हम लोग काची कहेंगे। नासिका बेस की दीवार टेढ़ी मेढ़ी घुमादार प्लेट की तरह होता है, उसे काची कहते हैं। इसे भाई साहब आप पूरा नोट कीजिए और दो से चार बार पढ़िएगा ना, याद हो जाएगा और सेम टू सेम आपको एग्जाम में छपेगा, ये विश्वास के साथ लिखिए। देखिए प्यारे दोस्तों, मनुष्य में ट्रैकिया की लंबाई कितनी होती है? चलिए ट्रैकिया के बारे में जान लेते हैं। ग्यारह सेंटीमीटर लंबी, लगभग सोलह मिलीमीटर मनुष्य के प्यारे दोस्तों फेफड़ा में श्वसन गैसों के आदान प्रदान के लिए चार सौ से आठ सौ वर्ग फीट सतह पाए जाते हैं। पूछेगा कितना फीट सतह, तो चार सौ से आठ सौ। मनुष्य के दोनों फेफड़ों में करीब कितने वायुकोश पाए जाते हैं? तो ये प्यारे दोस्तों याद रखिएगा, तीन गुने दस के पावर आठ वायुकोश पाए जाते हैं। तीन गुने दस के पावर आठ वायुकोश पाए जाते हैं। मनुष्य के शरीर में फेफड़ा कहाँ पाई जाती है? वक्ष गुहा में। कहाँ मेरे प्यारे दोस्तों? वक्ष गुहा में। वक्ष गुहा के पश्च भाग में उपस्थित एक गुंबद के आकार के संरचना को क्या कहते हैं? डायफ्राम। क्या कहेंगे जी? डायफ्राम। चलिए भाई साहब, उसके बाद आ गया प्रश्वास। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है कि प्रश्वास और उच्छ्वास में क्या अंतर है। देखिए मेरे पास तो नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रश्वास। नाम है भाई साहब प्रश्वास यानी प्रवेश करना, तो नासिका छिद्र से हवा फेफड़े तक पहुंचती है उसे प्रश्वास कहते हैं। क्या बोलेगा कि सर जी प्रवेश करना यानी नासिका छिद्र से हवा फेफड़े तक पहुंचती है उसे प्रश्वास कहते हैं। इतना सिंपल है जी। उसके बाद आता है प्यार तो उच्छ्वास। तो नासिका छिद्र से कार्बन डाइऑक्साइड हवा के साथ नासिका छिद्र द्वारा बाहर निकलती है उसे उच्छ्वास कहते हैं। देखिए प्यार तो हवा नासिका छिद्र से फेफड़ा तक पहुंचती है उसे प्रश्वास, और उसी के द्वारा प्यार तो कार्बन डाइऑक्साइड जो होता है वो बाहर निकलती है हवा के द्वारा, तो उसे हम लोग उच्छ्वास कहेंगे। अब ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है कि श्वासोच्छ्वास क्या है। ये मेरे पास तो दोनों के मिला के होता है। क्या बोलिएगा कि श्वसन की दो अवस्थाएं, श्वसन की दो अवस्थाएं प्रश्वास और उच्छ्वास दोनों से मिलकर श्वासोच्छ्वास का निर्माण होता है। बहुत बड़ा नाम है, दो तीन बार रिपीट कीजिएगा ना तो बोल पाइएगा, एक बार में तो नहीं बोल पाइएगा। अगर बोल पाते तो कमेंट करके बता दीजिए। देखिए प्रश्न नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए ये गलत है, ठीक ना, ये थोड़ा ना लिखिएगा, अब गलती हो गया था। वायुमंडल में ऑक्सीजन कितना प्रतिशत पाया जाता है? तो इक्कीस प्रतिशत, ठीक है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रकाश संश्लेषण तथा श्वसन के बीच अंतर बताएं। प्रकाश संश्लेषण और श्वसन के बीच। देखिए प्रश्न तो आपको भी पता है कि प्रकाश संश्लेषण कहाँ होता है जी, कहाँ मेरे प्रश्न तो, तो आप श्वसन सभी के लिए अनिवार्य है। तो देखिए लिखेंगे यह एक उपचयन अभिक्रिया है। एग्जाम में आपको ऐसे आएगा कि प्रकाश संश्लेषण कौन सा अभिक्रिया है, तो उपचयन, श्वसन कौन सा अभिक्रिया, तो अपचयन, यह एक अपचयन अभिक्रिया है, लिख लीजिएगा। उसके बाद प्रश्न तो देखिए अंतर है ना, तो दो तीन तो आपको लिखना ही होगा। चलिए इसमें कार्बन डाइऑक्साइड एवं जल प्रश्न तो अभिकारक के रूप में होता है। देखिए और इसमें लिखेंगे कि इसमें ग्लूकोज और ऑक्सीजन अभिकारक के रूप में होता है। लिखेंगे प्रश्न थर्ड नंबर की इसमें उत्पाद के रूप में ऑक्सीजन मुक्त होता है और इसमें अपोत्पाद के रूप में कार्बन डाइऑक्साइड मुक्त होता है।
यह क्लोरोफिल एवं सूर्य प्रकाश की उपस्थिति में संपन्न होता है क्योंकि प्रकाश संश्लेषण है, और ये सभी स्थितियों में संपन्न होता है क्योंकि तो श्वसन है। देखिए उसके बाद आता है ना आपको श्वसन और दहन में अंतर। देखिए ज्यादा क्वेश्चन नहीं है, इसके बाद दो चार ही क्वेश्चन फ्रेंड्स, तो वही क्वेश्चन है जो एग्जाम में आएंगे, हंड्रेड परसेंट लिख के लीजिए। अगर सेकंड चैप्टर से कोई भी एग्जाम में आएगा भाई साहब तो इसी में से आने वाला है आपका, चिंता न कीजिएगा। लिख लेंगे फ्रेंड्स, तो एक साइड श्वसन एक साइड दहन। देखिए यह मंद दहन अभिक्रिया है, मंद दहन अभिक्रिया है, और यह फ्रेंड्स तो तीव्रगामी अभिक्रिया है। मंद दहन होगा, मंद लिख के एक और दह होगा, मंद दहन अभिक्रिया, ये तीव्रगामी दहन अभिक्रिया है। इसमें अल्प मात्रा में ऊष्मा की उत्पत्ति होती है क्योंकि फ्रेंड्स तो श्वसन है, हम लोग सांस लेते हैं तो देखते हैं हवा थोड़ा सा गर्म रहता है, अल्प मात्रा में ऊष्मा आता है। और इसमें तीव्र मात्रा में भाई साहब दहन के मतलब आग लगना, आग लगता है तो देखिए ना कितना फ्रेंड्स तो ऊष्मा की उत्पत्ति होता है। फिर लिखेंगे यह सजीवों में संपन्न होने वाली क्रिया है। दहन श्वसन कौन लेता है? सजीव लोग। और ये दहनशील पदार्थ में, आग किसमें लगेगा? दहनशील पदार्थ में। और इसमें एटीपी ऊर्जा की प्राप्ति होती है, खाते पीते हैं तो उससे क्या मिलेगा फ्रेंड्स? तो एटीपी ऊर्जा की प्राप्ति होती है। इसमें कोई विशेष ऊर्जा की प्राप्ति नहीं होती है। इस प्रकार फ्रेंड्स तो आपको लिख लेना है। और बस दो मिनट और दीजिए, दो मिनट नहीं एक मिनट <laughs> आपका काम हो जाएगा। मेरे पास तो वीडियो अगर आपको अच्छा लग रहा होगा ना तो एक छोटा सा सब्सक्राइब कर लीजिए भाई साहब, और एक मिनट फ्रेंड्स तो कमेंट करके बता दीजिए कि यस सर इसी प्रकार हमको चैप्टर थ्री के भी चाहिए, biology को तो दे ही रहे सर, फिजिक्स के भी दीजिए, केमिस्ट्री के भी दीजिए। कमेंट कीजिएगा तो जरूर बनाएंगे फ्रेंड्स, तो कमेंट नहीं कीजिएगा तो कैसे बनाएंगे। रक्त क्या है, ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछे गए हैं कि रक्त क्या है, एक तरल संयोजी ऊतक, ठीक है। रक्त लाल क्यों होता है? तो रक्त लाल हीमोग्लोबिन के कारण होता है, ठीक है। रक्त में उपस्थित मेरे पास तो विशेष वर्णक कौन सा है? हीमोग्लोबिन, जिसके कारण क्या होता है? रक्त लाल होता है। हीमोग्लोबिन कहाँ अवस्थित होता है? रक्त कोशिकाओं में। देखिए पास तो रक्त का पीएच मान भी पूछा जाता है तो सात दशमलव चार। अब आप बताइएगा रक्त कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के, आरबीसी और डब्ल्यूबीसी ना दोस्तों। तो बताइए जो आरबीसी होता है इसका जीवन अवधि कितना दिन होता है, कमेंट करके बता दीजिएगा। और एक और पिछले क्लास में बताया थे दोस्तों पेड़ पौधा के बारे में, तो पत्ती का रंग हरा क्यों होता है, कमेंट करके छाप दीजिए, ठीक है दोस्तों। अगर आपको वीडियो पसंद आएगा तो एक छोटा सा भाई का सपोर्ट कीजिएगा, ठीक है, अपने सर का सपोर्ट कीजिएगा और दोस्तों एक सब्सक्राइब और दोस्तों के पास शेयर कर दीजिए और कमेंट कीजिए कि सर इसी प्रकार हमको चैप्टर थ्री का भी चाहिए, चैप्टर फोर का भी चाहिए। बहुत जल्द वीडियो आ जाएगा दोस्तों, तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़े रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।